हेलो, हाँ, अरे संडे को मेरा बेबी शावर का इवेंट है, तुझे आना है? हाँ हाँ, वेट, अरे क्या बताऊँ, 10-12 किलो वेट गेन हुआ है मेरा, इतनी मोटी हो गई हूँ मैं। हाँ, टमी बहुत बड़ी टमी दिख रही मेरे पैर भी मुझे खुद दिखते नहीं मैं जब खड़ी रहती हूँ तो। हाँ, 20th week complete हुए मेरे, 29वां हफ्ता शुरू हुआ है। हाँ, तुझे आना है यहाँ पक्का? माँ बनने का अनुभव बहुत ही खास होता है, लेकिन जो पहली बार माँ बनते हैं वो बहुत सारी चीज़ों से अनजान होती है। मेरे इस YouTube channel के माध्यम से प्रेगनेंसी में आपके शरीर में जो भी महत्वपूर्ण बदलाव होते हैं वो एकदम सरल भाषा में आप तक पहुंचाने की मेरी कोशिश रहेगी। Hi friends, welcome back. मैं doctor Asha Gavade, gynaecologist and IVF consultant, Umang hospital Hadapsar Pune से हमारे YouTube channel पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हमारा जो वीक बाय वीक सीरीज चल रहा है उसमें नेक्स्ट वीक का मैं वीडियो लेके आई हूँ कि प्रेगनेंसी का आपका 29वां हफ्ता कैसे रहेगा। तो ये 29वें हफ्ते में आपका थर्ड ट्राइमेस्टर ये अभी स्टार्ट हो रहा है। ये काफ़ी इमोशनली और फिज़िकली चैलेंजिंग पीरियड रहता है। इसमें एक नई बात रहती है कि आप आपके बेबी के किक्स बहुत अच्छे से महसूस कर पाते, तो ये एक बहुत ही इमोशनल पीरियड रहता है। तो आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि आपके बेबी में क्या क्या नए चेंजेस रहेंगे, आप में क्या क्या नए चेंजेस रहेंगे और आपको कौन से कौन से नए टिप्स फॉलो करने हैं। तो आइए जानते हैं। तो पहले पार्ट पे आते हैं कि आपके बेबी में क्या क्या नए चेंजेस रहेंगे। आपका बेबी अभी पूरा फॉर्म हुआ रहता है, एक ह्यूमन बीइंग के जैसे दिखता है पूरा, तो काफ़ी एक्टिव रहता है बच्चा, बहुत अच्छे से किक करता है। तो आपके डॉक्टर आपको वो किक काउंट करने को बोलेंगे। आप अगर आपके बेबी का वेट पूछेंगे तो ऑन एन एवरेज एक 1.3 टू 1.4 kg तक आपके बच्चे का वेट रहेगा। बच्चे का हाइट अगर आप पूछेंगे तो ऑन एन एवरेज एक 36 टू 38 सेंटीमीटर तक बच्चे का हाइट रहेगा। बच्चे के जो मसल्स है सभी बॉडी के, बच्चे के जो लंग्स है वो बहुत अच्छे से मैच्योर रहेंगे अभी। उसके साथ में बच्चा जो है इम्पोर्टेंट चेंज ये वीक में दिखेगा कि बच्चा पोजीशन अपना ऑक्यूपाई कर पाएगा। बच्चे के जो बॉडी का हेड है वो पूरे रेस्ट ऑफ the body से काफ़ी हेवी रहता है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से वो हेड नीचे जाता है, तो बच्चा वर्टिकल पोजीशन लेता है, लॉन्जिट्यूडनल लाई बोलते हैं हम लोग उसको। तो ये इंपॉर्टेंट चेंज हम लोग 29th week में नोटिस करेंगे।
आइए देखते हैं मम्मीज़ कि आप में क्या नए चेंजेस रहेंगे। आपका वेट गेन जो है ऑन एन एवरेज 9 से 12 किलो तक रहेगा। ये वेट गेन की वजह से आपका बैक पेन है, आपका प्यूबिक पेन है, आपका पेल्विक पेन है या आपका सोल पेन है वो थोड़ा बढ़ जाएगा। आपके टमी का हाइट अभी बहुत अच्छा रहेगा, टमी अच्छे से ग्रोन रहेगी आपकी, तो आप जब भी नीचे झुक के देखेंगे तो शायद आपको आपके फिट नहीं दिखेंगे। आपके टमी का हाइट जो है वो एक 26 से 35 सेंटीमीटर तक रहेगा। आपका कॉन्स्टिपेशन थोड़ा बढ़ सकता है, आपका पाइल्स का प्रॉब्लम थोड़ा बढ़ सकता है। वेरिकोज वेंस बोलते हैं हम लोग, आपके पैरों के पीछे ब्लू कलर के वेंस दिखने लगेंगे, ये भी आपको 29th week में शायद बढ़ सकता है। आपका माइग्रेन यानी हेडेक का तकलीफ भी बढ़ सकता है। ये 29th week में आपको सांस लेने की तकलीफ थोड़ी बढ़ सकती है, ब्रेथलेसनेस आपको हो सकता है। वो क्यों होगा? क्योंकि डायफ्राम करके एक चीज़ आपने सुनी होगी, ये एक पर्दा रहता है जो अपने एब्डोमिनल ऑर्गन्स और जो चेस्ट के ऑर्गन्स है उसको सेपरेट करता है। तो 29th week में आपके बेबी का वजन काफ़ी बढ़ रहा है, तो ये बढ़ता हुआ वजन वो डायफ्राम को पुश करेगा और उसकी वजह से आपको सांस लेने की तकलीफ होनी स्टार्ट हो जाएंगी, जो बहुत ही नॉर्मल है। और एक नया सिम्टम रहेगा कि आपको यूरिन की फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएंगी, आप बार बार पेशाब को जाएंगे, आपको लगेगा कि मुझे यूरिन इन्फेक्शन तो नहीं हुआ है ना, लेकिन वो भी बहुत नॉर्मल रहेगा क्योंकि आपके बेबी का हेड जो है आपके यूरिन के बैक के ऊपर प्रेशर क्रिएट कर रहा है, तो वो प्रेशर की वजह से आपको बार बार यूरिन जाने का सेंसेशन रहेगा, आप बार बार यूरिन पास करने के लिए जाएंगे। आइए मम्मीज़ देखते हैं कि 29th week में आपको कौन से कौन से टिप्स फॉलो करने हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट एक चीज़ आपको समझ के लेना है कि ये टाइम पे आपके बेबी का वेट ऑलमोस्ट एक 1.3 टू 1.4 kg तक पहुंचा है। अभी आपके डिलीवरी को 2 महीना बाकी है, तो ये बचे 2 महीने में और 1.4 से 1.5 kg तक बेबी का वेट गेन होने वाला है। तो आपका फूड इंटेक अच्छा होना है, आपको डाइट चार्ट स्ट्रिक्टली फॉलो करना है, आपके डाइट में हाई प्रोटीन होना है, तो आपको बैलेंस फूड लेना है। कैल्शियम की मात्रा आपको बढ़ानी है। अभी तक आप 500 मिलीग्राम कैल्शियम का टैबलेट ले रहे, तो आपको 1 ग्राम कैल्शियम का टैबलेट लेना है। आपको डाइटरी कैल्शियम बढ़ाना है, जिसमें रोज़ 2 बनाना आते हैं, 2 एग खाना है आपको, आपको रोज़ 2 से 3 ग्लास दूध लेना है। आप अगर नॉनवेज खाने वाले हैं तो आप चिकन फिश भी ले सकते हैं, तो आप डाइटरी कैल्शियम बढ़ाओ। इसके आगे आपको अगर नॉर्मल डिलीवरी चाहिए तो आपने अभी तक एक्सरसाइज अगर करे नहीं है तो आपको सिंसियरली पेल्विक एक्सरसाइज करने हैं, जिसमें आधा घंटा वॉक है, 200 बटरफ्लाई है, 50 स्क्वाट है और डेली वॉक करना है आपको।
तो मम्मीज़, हमारे ये वीक का चेकलिस्ट क्या रहेगा? आपको आपके मेडिसिन टाइम पे लेना है, आपको आपका डाइट चार्ट फॉलो करना है, आपको आपका प्रोटीन का इंटेक बढ़ाना है, आपको आपके कैल्शियम के टैबलेट का डोज बढ़ाना है, डाइटरी कैल्शियम बढ़ाना है। आपने अगर अभी तक पेल्विक एक्सरसाइज शुरू नहीं करे हैं तो आपको अभी पेल्विक एक्सरसाइज शुरू करने हैं, डेली वॉक शुरू करना है। आपको पानी की मात्रा अच्छी रखनी है, 12 से 15 ग्लासेस पानी आपको डेली लेना है। आप अगर वर्किंग हो तो आपको आपका मैटरनिटी लीव प्लान करना है। आपका अभी तक अगर ग्रोथ स्कैन हुआ नहीं है तो आपको आपके डॉक्टर से पूछना है कि आपका सोनोग्राफी कब करना है। अभी ये वीक के बाद आपका 8वां महीना शुरू हुआ है तो आपके विज़िट बढ़ते हैं, हम लोग आपको 15-15 दिन में बुलाते हैं, तो आपकी नेक्स्ट विज़िट कब रहेंगी वो भी आपको आपके डॉक्टर से पूछना है। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ कि ये वीक से आपके बेबी के किक बहुत ही ज़्यादा रहते हैं, तो आपको आपके बेबी के मूवमेंट पे और किक पे ध्यान रखना है।